हांटेड बस अरे कुछ तेर रुक जाना कुछ तेर कुछ मिली जाएगा लेकिन काफी तेर तक इंदजार करने के बाद भी उन्हें कोई बस नहीं मिलती धीरे धीरे समय के साथ साथ सड़क पर चलने वाली गाड़ियों का दिखना भी बंध हो जाता है अरे ये दिख अब तो सड़क पर एक भी गाड़ी नहीं दिख रही दूर दूर तक गाड़ी और किसी इंसान का नाम और निशान नहीं है एक काम करते हैं वापस अपने ओफिस चलते हैं हम दोनों आज रात वहीं गुजार लेंगी देख तुझ अच्छी तरह पता है दस बज़े की बाद चौकिदार ओफिस के में गेट पर ताला लगा कर अपने घर चला जाता है ओफिस जाने का कोई फाइदा नहीं है इस सुनसान सड़कुतिक मुझे बहुत खबराट हो रही है एक काम करना उसी चौकिदार की घर चलते हैं वो भी तो परिवार वाला है हम बेफिक्र होकर आज रात उसके घर पर रुख सकते हैं अरे बागल चौकिदार दस बाई दस की खोली में रहता है उसके चार बच्चे हैं बहला वो हमें अपने घर में कौन सी जग़ दिखा अब तुना यह बिकार की बाते बन कर और चुपचाप खड़ी रहे शायद कोई लिफ्ट ही मिल जाए फिर काफी देर इंतिजार करने के बाद आखिर कार एक नीले रंग की बस उनके सामने आकर रुखती है बस का दर्वाजा खोल खुल कंड़क्टर उन दोनों से कहता है कहिए कहा जाना है आप दोनों को देखिए मीरी पूरी बस खाली पढ़ी है मैं आप दोनों को आपकी ठिकाने पर छोड़ दूंगा इतना कहकर कंड़क्टर मुँमे भरे पान की पिचकारी सडक पर दिमारता है निकिता लोगों का कहना है कि कुछ मेंने पहली इसी तरह अंदेरी रात में एक नीली बस के अंदर कुछ बदमाशों ने एक जवान लड़की की हत्या करती थी इस बस का रंग भी नीला है कहीं ये वही बस तो नहीं कंड़क्टर शीला की बाद सुन लेता है और मुस्कुराते हुए कहता है देखिए मेम साब उस घटना के बारे में मैंने भी सुना है माना कि उस बस का रंग और मेरी बस का रंग एक है लेकिन दुनिया में निले रंग की एक ही बस तो नहीं है न यह तो सिर्फ एक इतिफाक है देखिए हमारी बस में एक मेम साब पहले से ही बैठी है चाहे तो अब देख लीजिए निकिता गर्दन उठा कर देखती है तो बस के पीछे वाले हिस्से में एक लड़की कंबल ओड़े बैठी हुई थी सही तो बोल रहा है भईया बस में पहले से एक लड़की बैठी है चला हम भी बैठ जाते है वैसे भी बहुत देर हो गई है अरे ठहर जाना निकिता मुझे डर लग रहा है अरे तुझे इतना ही डर लग रहा है तो तो यहीं खड़ी रहे मैं तो चली आरे तुम मुझे चोड़ कर कहा जा रही है मैं भी चलती हूँ दोनों बस में जाकर बैठ जाती है देखते ही देखते ड्राइवर बस को तीज रफ़तार में चलाना शुरू कर देता है तब ही शीला के नजर पीछे वाली सीट पर अकेली बैठी लड़की पर पड़ती है उस लड़की की लाल आँखे और उसका आधा जला हुआ चेहरा देखकर शीला खबरा जाती है सुनने की ता हमारे पीछे जो लड़की बैठी है न उसकी आँखे एक्दम खोन की तरह लाल हार चेहरा किसी चुड़की तरह डराऊ न दिख रहा है अरी छोड़ ना कौन का ऐसा दिखता है मुझे इन सब बातों में कोई दिल्चस्पी नहीं है मैं थोड़ी देर जपकी लेना चाती हूँ इसलिए अब तू अपनी बड़ बड़ बंद कर प्लीज बेफिकर निकिता अपनी आँखे बंद करके बैठ जाती है दूसरी और बस जंगल के रास्ते में पहुची है जारों तरफ कना अंदेरा और साथी जंगल में मौझूद जंगली जानवरों की डरावनी आवाजे शीला को और भी ज़्यादा डराए जा रही थी थोड़ी ही देर में बस एक बरगत के बेड़ के पास से गुसरती है तब या चानक बरगत की डाल पर बैठी एक बल्ली कूद कर फिर्की के रास्ते शीला की गूद में आवाजेती है मर गई रहे बचाओ मुझे कोई बचाओ शीला के चिल्लाने के वज़े से निकिता के आँख खुल जाती है और वो भी घबरा कर इधर उधर देखने लगती है तब ही पीछे वाली सीट पर बैठी लड़की उठकर शीला के पास आती है और बिना कुछ कहे उस बिल्ली को शीला की गोद से उठा उसे सहना दे हुए अपनी गोद में लेकर वापस अपनी सीट पर जाकर बैठ जाती है अरे शीला तो तो बहुत ही डर पोक है जरा जरा सी बात पर उचल पड़ती है मैं कल से अकली ही सफर करूँगी अरे मैं क्या करूँ वो बिल्ली अचानक मेरी गोद में आगिरी अपनी बगवास बन कर और मुझे चैन से सोने दे इस तरह शीला को डाट कर निकिता फिर सोजाती है पर तबी अचानक एक छटके से प्रेक लगा कर ड्राइवर बस को रोकता है शीला खिरके से बाहर चांक कर देखती है तो उसे सड़क के किनारे एक काला आदमी खड़ा दिखाए देता है उसकी बड़ी बड़ी डाड़ी और अजीब से कपड़े देखकर शीला को घबराट होने लगी है क्या हुआ ड्राइवर भीया आपने बस क्यों रोकती वो देख सड़क के नारे कितना डराऊना आदमी है उसका अजीब और गरी भूलिया देखकर लगता है जैसे कोई शैतान खड़ा हो अब शीला की तरह निकिता भी उस आदमी को देखकर थोड़ा डरने लगती है कंड़क्टर क्या तुम उस आदमी को बस में चड़ाने वाले हो उससे देखकर हमें डर लग रहा है उससे बस में मत चड़ाओ अरे डरने की कोई बात नहीं है मेम साब ये आदमी जंगल की पीछे वाले गाउं में रहता है ये रोज इसी वक्त मेरी बस में बैठकर पड़ोस वाले गाउं में जाता है और वैसे भी ये बेचारा गुंगा है अगर आप लोगों को डर लगता है तो मैं इसे ड्राइवर के बगल में बिठा देता हूँ ओ आच्छा चीक है फिर कंड़क्टर का इशारा पाते ही वो आदमी बस में सवार हो जाता है ड्राइवर दुबारा एकसलेटर पर जोर देकर बस को आके बढ़ाता है थोड़ी देर में बस एक घाटी पर चड़ती है बस के एक तरफ गहरी और डराउनी खाई थी और ड्राइवर को इस बात से कोई फर्पड़ता नज़र में ही आ रहा था वो लगातार बस के रफ़तार बढ़ाकर बस चलता जा रहा था ड्राइवर भीया आप देखतें नहीं क्या बगल में इतनी गहरी खाई है बस की रफ़तार लगातर बढ़ाए जा रहे हो थोड़ा धीरे चलाओ न अरे मेम साब कबराने की कोई बात नहीं है ये तो मेरा रोस का काम है मैं तो यहां इसी रफ़तार से बस चलाता हूँ अब बेफिक्र होकर अपनी सीट पर बैठ जाईए अब को कुछ नहीं होगा ड्राइवर के कहने बनने की ता शांती से बैठ जाती है कुछ दूर चलने पर अचानट ड्राइवर बस को सड़क के किनारे रोक देता है शीला एक बार फिर खिड़की के बाहर च्छा कर देखती है लेकिन इस बार उसे कहीं कोई दिखाई नहीं देता अरे अब क्या हुआ तुमने बस क्यों रोक दी यहाँ तो दोर दोर तक कोई भी नहीं दिखाई दे रहा ड्राइवर उसकी बार का कोई जवाब नहीं देता पर कंड़क्टर बोल परता है यह हमारी फेवरेट जगा है हम अपने सारे अच्छे काम यहीं पर करते हैं अब हमारा पोग्राम खत्म होने के बाद ही बस यहाँ से आगे बढ़ेगी इतना कहते ही कंड़क्टर सीट के नीचे रखी एक शराब की बोदल निकालता है हारे यह सब क्या है तुम्हारे बस पे सवारी बैठी है उन्हें घर पाँचाने की जगह तुम यहां सड़के पीच में बस रोक कर शराब पीोगे बस में लड़कियों के बैठी हुए भी तुम्हें यह सब करते हुए शर्म नहीं आती कंड़क्टर कोई जवाब नहीं देता और मुस्कराते हुए शराब पीने लगता है तबी ड्राइवर और दूसरा आदमी भी कंड़क्टर के साथ मिलकर शराब पीने लगते है निकिता मुझे इन तिनों की इरादे कुछ ठीक नहीं लगते है हमने इस बस में बैट कर बहुत बढ़ी भूल कर दी तो घबरामद मैं हमेशे अपने पर्स में छोटा सा चाकू रखती हो उसके रहते ये तीनों हमारा कुछ नहीं बिगार पाएंगे देखो गज्जो भाईया हमारी बस में इस समय तीन जवान लड़कियां बैठी है कहो कहो सबसे पहले किसका शिकार किया जाए मैं तो कहता हूँ कि सबसे पहले वो जो पीछे अकेले जो बैठी है ना उसे पकड़ कर लाओ उसके बाद इन दोनों का पोग्राम फिट करेंगे ठीक है जैसी तुमारी मर्जी अपो आदमी पीछे वाले सीट पर बैठी लड़की के पास पहुँच कर उसका हाथ पकड़ लेता है लेकिन तभी अचानक उस लड़की की आँखे जरूरत से ज्यादा बड़ी और लाल होने लगती है उसका चहरा गुसे से लाल और उसके मूँ से नुकिले दाथ तिकने लगते है अरे अरे ये क्या ये लड़की अचानक इतनी खदरनाक कैसे बन रही है इतने में वो लड़की उस आदमी को उठा कर वही सीट पर पटक देती है मुझे राथ लगाएगा तेरी ये देमत जूर से जीखते हुए वो लड़की उस आदमी पर हमला कर देती है और पल भर में ही उस आत्मी का काम तम्माम हो जाता है ये देख ड्राइवर और कंड़क्टर के होश उड़ जाते हैं इतने में ड्राइवर अपनी जान बचाने के लिए तुरंट बस से बाहर कूच जाता है पर तभी बस के पीछे के तरफ से तेजी से आ रहा एक ट्राइवर उसे कुचल कर चला जाता है ये की पल में अपने दोनों साथियों की मौद देख अब कंड़क्टर के हाथ बैर कापने लगते हैं ये सब देखने के ताउर शीला के भी होश होड़ जाते हैं वो चुपचाप अपने सीट पर ही चुपकर बैठी रहती है अरे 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 कौन हो तुम और तुम इतनी बयानक कैसे बन गई अब वो लड़की गुस्से में गुराते होए कंड़क्टर का गला पकड़ लेती है इतनी चलती मुझे बूल गए कुछ महीनों पहले तुम तिनों ने बड़ी बेरे में से मेरी हत्या की थी और फिर शहर छोड़ कर भाग गए कई दिनों से मैं तुम तिनों के इंतिसार में बटक रही थी आज जाकर मेरा बदला पुरा होगा अब तु भी अपने साथियों के तरह जहन्नम पहुच जाएगा अब वो लड़की कंड़क्टर को उठा कर बस के पास मौजुद खाई में फैंकी थी कंड़क्टर एक बड़े पत्थर से जाटक राता है और उसकी भी मुद्धी तो जाती है दूसरी तरफ ये सारा नजारादेक शीला और निकिता भी होश हो जाती है अगली सुपा जब उन दोनों को होश आता है तो वो अपने आपको एक सरकारी अस्पताल में बाती है